Hello everyone, welcome you all on Indo Pathshala. आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर्स जो भी हिस्टोरिकल होंगे, ancient, modern and medieval history के, और कुछ न्यूज़पेपर्स भी हम लोग डिस्कस करेंगे जिसको किसने चलाया था। तो starting with our first question, who is the author of Akbarnama? तो अकबरनामा पुस्तक के लेखक हैं अबुल फजल, और ये जो अकबरनामा है इसका अनदर नेम is आईने अकबरी। ओके, तो कहीं कहीं आईने अकबरी देखने को मिल जाता है, अकबरनामा का सेकंड नेम है, तो ये अबुल फजल ने लिखा है। Who is the author of Kitab ul Hind? तो ये है अल-बिरूनी, जो कि उज्बेकिस्तान से आए हुए थे और जो मोहम्मद गजनवी है उनके साथ में इंडिया आए हुए थे। और ये जो किताब उल हिंद है इसी का अनदर नेम है तहकीक हिंद। तो इन दोनों नेम में से कोई भी आए तो आपको अल-बिरूनी लगा देना है। अब देखिए जो यहाँ पे, अ, इब्न बतूता हैं जो कि मोरक्को के एक ट्रैवलर थे, इन्होंने एक बुक लिखी है रहला, तो ये इम्पॉर्टेंट बुक है। और ये किसके टाइम ड्यूरेशन में आए हुए थे? तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम ड्यूरेशन में आए हुए थे। इब्न बतूता मोरक्को से आए हुए थे एंड रहला बुक है। अब देखिए जो अमीर खुसरो हैं इनको तूती हिंद भी कहा जाता है, पैरट ए हिंदुस्तान। तो ये इनकी कुछ बुक्स हैं, तुगलकनामा, नूहे सिपेहर और ख़ज़ाइन उल फतुह। तो ये तीनों ही बुक्स इनको ध्यान रखना है आपको। Who is the author of Geet Govind? तो ये Jaydev will be your correct answer. और देखिए अगर बात करें तुलसीदास की तो रामचरितमानस इनकी है, और अगर कबीरदास की बात करें तो इनका पूरा एक संग्रह कहलाता है बीजक। ओके, तो बीजक में है साखी सबद रमैनी, और ये कंबाइंड फॉर्म में होता है बीजक, जिसको कि कबीरदास ने लिखा हुआ है। और Ramcharitmanas Tulsidas, Geet Govind Jaydev. Who is the author of Mudra Rakshas? तो ये है विशाख दत्त। एंड देखिए ये, अ, Vishakh Dutt was the court poet of Chandragupta Vikramaditya और we can say Chandragupta second. तो गुप्ता पीरियड में है और स्वर्ण युग भी कहा जाता है गुप्ता पीरियड को, गोल्डन एज। और विशाख दत्त ने मुद्रा राक्षस लिखी हुई थी। मृच्छकटिकम के ऑथर कौन हैं? तो ये हैं शूद्रक। ओके, और देखिए बात करें राजतरंगिणी, जो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन में है कल्हण, तो इन्होंने लिखा था राजतरंगिणी। और ये कश्मीर के जो किंग्स हैं ना उनके टाइम एरा पे बेस्ड ये बुक है राजतरंगिणी, रिटन बाय कल्हण। और मृच्छकटिकम शूद्रक ने लिखा हुआ है। Who is the author of Gulamgiri? तो गुलामगिरी पुस्तक के लेखक हैं ज्योतिबा फूले, और इनकी वाइफ थी first female teacher of, uh, India Savitribai Phule, और इन्होंने गर्ल्स के लिए फर्स्ट स्कूल भी ओपन किया था। ओके, तो ज्योतिबा राव फूले की wife Savitribai Phule, first female teacher of India, and Gulamgiri के author was Jyotiba Rao Phule.
Author of Satyarth Prakash book, तो ये स्वामी दयानंद सरस्वती ने लिखा था। और देखिए इन्होंने जो आर्य समाज होता है 1875 में उसको आया था, इस्टेब्लिश किया था। और अगर बात करें मार्टिन लूथर ऑफ इंडिया, तो ये स्वामी दयानंद सरस्वती को ही कहते हैं। वेदों की ओर लौटो इनका एक फेमस स्लोगन भी था, back to the Vedas. Now देखिए अगर स्वामी दयानंद सरस्वती की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं राजा राम मोहन रॉय का भी जिक्र आता है। तो देखिए राजा राम मोहन रॉय के जो न्यूज़पेपर्स थे, संवाद कौमुदी और मिरातुल अखबार, ये बेसिकली पर्शियन लैंग्वेज में था। और संवाद कौमुदी, मिरातुल अखबार दोनों ही न्यूज़पेपर्स ध्यान रखने हैं राजा राम मोहन रॉय के। और इन्होंने क्या किया था, सती सिस्टम को एंड किया था with the help of William Bentinck. और अगर बात करें तो इन्होंने ब्रह्म समाज का भी स्टैब्लिशमेंट किया था। Who among the following was the author of Amuktamalyada, तो ये कृष्णदेव राय हैं और विजयनगर डायनेस्टी के बिलोंग करते थे। और देखिए एक और है जाम्बवती कल्याणम, ये भी इनकी एक फेमस कृति है जो कि संस्कृत में लिखी हुई है, जाम्बवती कल्याणम एंड जो अमुक्त माल्यद है। ओके, तो अमुक्त माल्यद एंड जाम्बवती कल्याणम। और देखिए जो कोर्ट पोएट थे ऑफ कृष्णदेव राय, तो अल्लासनी पेदन्ना है और इन्होंने एक बुक लिखी थी मनुचरितम और हरि कथा सारम, तो ये दोनों ही अल्लासनी पेदन्ना के हैं। और देखिए गंगा देवी, इन्होंने लिखा था मधुरा विजयम। तो ये बुक्स पीसीएस में पूछी गई हैं, स्टेट पीसीएस, यूपी पीसीएस में, तो ध्यान रखना है आपको। जाम्बवती कल्याणम एंड अमुक्त माल्यद, तो ये कृष्णदेव राय ने लिखा है। अल्लानी पेदन्ना ने हरि कथा सारम एंड मनुचरितम लिखा हुआ है। गंगा देवी ने लिखा है Madhura Vijayam, Madhura Vijayam. Who is the author of India wins freedom, most important question, तो ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा लिखा गया है और एजुकेशन मिनिस्टर भी रह चुके हैं ये फर्स्ट। और इनकी ही बर्थ डेट यानी कि एलेवेंथ ऑफ नवंबर को हम लोग नेशनल एजुकेशन डे सेलिब्रेट करते हैं। और अल हिलाल इनका एक न्यूज़पेपर था, ध्यान रखना है आपको। ओके, अब देखिए अगर बात करते हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के बाद हम जो प्रेसिडेंट रह चुके हैं A P J Abdul Kalam, Abul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam, इन्होंने लिखा है विंग्स ऑफ फायर, इनकी ये ऑटोबायोग्राफी है और अरुण तिवारी के साथ में इन्होंने लिखा हुआ है ये, with the help of Arun Tiwari and he himself written this autobiography Wings of Fire. तो ध्यान रखना है आपको Wings of Fire and Ignited Minds और Unleashing the Power within India, तो ये दोनों ही बुक्स आपको ध्यान रखनी है, ए पी जे अब्दुल कलाम की है, फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुके हैं।
Who is the author of Bandi Jeevan a life in bondage और वी कैन से जेल। तो बंदी जीवन पुस्तक के लेखक है सचिंद्र नाथ सान्याल और ये जो एच आर ए यानी कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के इस्टेब्लिशमेंट में इनका भी कंट्रीब्यूशन था। Who is the author of the Indian struggle? तो ये सुभाष चंद्र बोस इसके लेखक हैं, द इंडियन स्ट्रगल। और देखिए बात करें फॉरवर्ड ब्लॉक की इस्टेब्लिशमेंट की थी सुभाष चंद्र बोस ने 1939 में। और नेक्स्ट अगर बात करें इंडिया डिवाइडेड, तो है ये राजेंद्र प्रसाद ने लिखी हुई है, फर्स्ट हमारे प्रेसिडेंट थे। देखिए दोनों बुक्स मैंने इसलिए यहाँ पे इंक्लूड की है कि इंडियन स्ट्रगल और इंडिया डिवाइडेड दोनों में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो जाता है, बट आपको ध्यान रखना है स्ट्रगल, स्ट्रगल वाला हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस एंड डिवीज़न वाला हो जाएगा Rajendra Prasad. Okay, India divided Rajendra Prasad, Indian struggle Subhash Chandra Bose. Who is the author of Neel Darpan? तो नील दर्पण के ये दीनबंधु मित्र हो जाएंगे ऑथर। और देखिए जो नील या इंडिगो रिवोल्ट हुआ था 1859 टू 60 में, कहाँ पे? बंगाल में हुआ था। तो विष्णु चरण विश्वास और दिगंबर विश्वास ने इसको रिवोल्ट को लेड किया था इसके, तो लेखक नील दर्पण के हैं दीनबंधु मित्र। तो यही जो नील या इंडिगो रिवोल्ट था इसका जिक्र किया गया है नील दर्पण में। इंडिगो नील ऐसे आप कनेक्ट कर लीजिएगा नील दर्पण से Deenbandhu Mitra. Who is the author of Golden Threshold? तो ये हैं सरोजिनी नायडू जी और इनको नाइटेंगल ऑफ इंडिया भी कहते हैं। अनदर बुक अगर बात करें सरोजिनी नायडू की तो ब्रोकन विंग्स भी ध्यान रखनी है आपको। थ्रेशोल्ड, गोल्डन थ्रेशोल्ड और ब्रोकन विंग्स दोनों ही सरोजिनी नायडू की बुक्स हैं, ध्यान रखनी है आपको। और ये फर्स्ट फीमेल मतलब इंडियन के पर्सपेक्टिव से देखें तो कांग्रेस में इन्होंने अध्यक्षता की थी कांग्रेस के सेशंस में। और फर्स्ट वैसे देखें तो एनी बेसेंट थी, ओवरऑल फर्स्ट एनी बेसेंट थी जो कांग्रेस की अध्यक्षता की थी फीमेल में। बट अगर इंडियन की बात करें तो सरोजिनी नायडू थी। और इन्होंने तो 1917 में किया था और इन्होंने किया था 1925 में। तो ये चीज़ भी थोड़ी सी ध्यान रख लेनी है। चलिए बात करते हैं एनी बेसेंट की कुछ न्यूज़पेपर्स की। तो न्यू इंडिया एंड कॉमनवेल्थ, और हमने ये डिस्कस कर लिया है ऑलरेडी, अबुल कलाम आज़ाद की अल हिलाल है न्यूज़पेपर। तो एनी बेसेंट की न्यू इंडिया एंड कॉमनवेल्थ और ब्रोकन विंग्स है सरोजिनी नायडू की और गोल्डन थ्रेशोल्ड है Sarojini Naidu. Who is the author of Pather Panchali? तो ये विभूति भूषण आपको ध्यान रखना है। और देखिए एक और बुक है जिसे मिताक्षरा, इसको विज्ञानेश्वर ने लिखा हुआ है। विज्ञानेश्वर इसके राइटर हैं। इस तरीके से कुछ इनकी नाम की स्पेलिंग है, जी वाई नहीं होगा, जी जे एन होगा। ओके, अब यहाँ पे कुछ हम वन लाइनर थोड़ा डिस्कस करते हैं। अ नेशन इन मेकिंग, तो इसके सुरेंद्र नाथ बनर्जी हैं। भारत भारती तो मैथिली शरण गुप्त हैं और साकेत भी इन्होंने लिखी हुई है। गोदान, गबन, कर्मभूमि, रंगभूमि, तो ये प्रेमचंद यानी कि धनपत राय इनका शायद ओरिजिनल नेम था।
और ये प्रेमचंद नाम से लिखते थे, गोदान, गबन, कर्मभूमि, रंगभूमि इन्होंने लिखी हुई है। विष्णु शर्मा, तो ये पंचतंत्र इन्होंने लिखी हुई है, पंचतंत्र की कथाएँ, ये तो बहुत फेमस है। मालगुडी डेज आपने नेशनल टीवी जो डीडी नेशनल आता था उस पर देखा होगा, आर के नारायण की मालगुडी डेज, ये इसके राइटर हैं। सूर्य सिद्धांत नाम से पुस्तक है, ये आर्यभट्ट की है और ये द प्रिंस मैकियावेली की है ये पुस्तक, ये इटालियन है। और अगर इंडियन मैकियावेली की बात करें तो चाणक्य या कौटिल्य या विष्णुगुप्त, जो चंद्रगुप्त मौर्य के जो गुरु थे उनको कहते हैं इंडियन मैकियावेली। और इटालियन जो हैं ये मैकियावेली हैं, द प्रिंस इन्होंने लिखी हुई है। इंडियन सोशलॉजिस्ट ये है श्यामजी कृष्ण वर्मा की पुस्तक book. Who is the author of poverty and un British rule in India, तो ये दादा भाई नौरोजी हैं इसके, और इन्होंने थ्री टाइम्स पूरे कांग्रेस के सेशंस को हेल्ड किया था, मतलब इसके वो चेयरपर्सन या चेयरमैन बने थे। ड्रेनेज थ्योरी, जो मनी का ड्रेन थ्योरी भी आ, ये दादा भाई नौरोजी ने दिया था, इनको grand old man of India भी कहते हैं। Who is the author of annihilation of caste, तो जातीयता का अंत इस पुस्तक के लेखक हैं तो भीमराव अंबेडकर। इन्होंने आर्टिकल नंबर थर्टी टू को कहा है heart and soul of our Indian constitution. तो ड्राफ्टिंग कमेटी के भी ये चेयरपर्सन थे भीमराव अंबेडकर, जो प्रारूप समिति था, और इन्होंने कास्ट वगैरह ये जातीयता को ख़त्म करने के लिए भी ये सारी चीज़ें की थी। तो आप ये बुक के नेम से ध्यान रख सकते हैं। ओके, अब यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर्स हैं, वन लाइनर, इनको भी देख लेते हैं। जैसे देखिए वेल्थ ऑफ नेशंस हैं, तो वेल्थ ऑफ नेशंस का एडम स्मिथ ने लिखा हुआ है, ये इकोनॉमिक्स से रिलेटेड बुक है अर्थशास्त्र की। अब देखिए जो अर्थशास्त्र बुक है इसमें लिखा है इसे कौटिल्य या चाणक्य या विष्णुगुप्त कह सकते हैं, जो चंद्रगुप्त मौर्य को जिन्होंने लेड किया था एज अ गुरु या mentor. Economic history of India, तो ये रमेश चुंदर दत्त, आर सी दत्त, इनको शॉर्ट फॉर्म में कहीं कहीं लिखा होता है, तो ध्यान रखना है आपको। Why I am an atheist, तो ये भगत सिंह ने लिखा हुआ है। मैं क्यों नास्तिक हूँ, तो ये भगत सिंह ने लिखा हुआ है। और प्लानिंग इन इंडिया तो एम एन रॉय ने लिखा है। The war of Indian independence तो वी डी सावरकर, विनायक दामोदर सावरकर ने लिखा हुआ है। इंडिया फॉर इंडियंस तो ये चितरंजन दास ने लिखा हुआ है। इनका एक और नाम है, इनका उपनाम क्या कहते हैं इसको आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वाई ओनली सोशलिज्म तो जयप्रकाश नारायण ने लिखा है। भारत दुर्दशा तो ये भारतेंदु हरिश्चंद्र ने लिखा हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है। इंडिया अनरेस्ट किसने लिखा है तो ये वैलेंटाइन शिरोल ने लिखा हुआ है। इन ये जो वैलेंटाइन शिरोल हैं इन्होंने कहा था बाल गंगाधर तिलक को ये भारतीय अशांति के जनक हैं। ओके, Who is the author of Anand Math? तो ये हैं बंकिम चंद्र चैटर्जी। इन्होंने नेशनल जो गीत है, राष्ट्रीय गीत, इसको भी लिखा हुआ है, जो कि है वंदे मातरम। और सन्यासी रिबेलियन जो है ये भी इसी आनंद मठ में इंक्लूडेड है। ओके, सन्यासी विद्रोह जो हुआ था। Who is the author of Kamasutra? तो कामसूत्र के लेखक हैं वात्स्यायन। और अगर बात करें जो महाभाष्य है ये पतंजलि ने लिखा है। ओके, ध्यान रखना है आपको, पतंजलि ऑप्शन नंबर, तो ये महाभाष्य लिखा हुआ है। Next, who is the author of book Hind Swaraj? तो ये महात्मा गांधी ने लिखा हुआ है इसको। और अनदर बुक्स है महात्मा गांधी जी की, तो Harijan, Navjivan, the story of my experiments with truth, तो सत्य के साथ मेरे प्रयोग, नवजीवन, हरिजी, हरिजन, तो ये महात्मा गांधी की बुक्स हैं। और हिंद स्वराज भी ध्यान रखना है। Who is the author of Discovery of India? तो ये है जवाहरलाल नेहरू की। ओके, भारत की खोज और ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, विश्व इतिहास की झलक, ग्लिम्पसेस, ये है बाल गंगाधर तिलक की कुछ बुक्स। सॉरी सॉरी जवाहरलाल नेहरू की, जवाहरलाल नेहरू की बुक्स है ये glimpses of world history and discovery of India. अब देखिए जो पंडित मदन मोहन मालवीय हैं, जिन्होंने बी एच यू यानी कि जो वाराणसी में बी एच यू है उसके इस्टेब्लिशमेंट में अपना कंट्रीब्यूशन दिया था, तो इन्होंने कुछ हिंदी मंथली और हिंदी वीकली लिखा था कुछ। तो ये मर्यादा जो लिखा हुआ था इन्होंने जो पत्रिका, तो ये हिंदी उनका मंथली आता था और वीकली बात करें तो अभ्युदय आता था पंडित मदन मोहन मालवीय का। अब देखिए जो हितवाद है ये गोपाल कृष्ण गोखले का था। ओके, और अगर बात करें गोपाल कृष्ण गोखले तो ये पॉलिटिकल गुरु ऑफ महात्मा गांधी भी थे। हितवाद ध्यान रखना है आपको। अमृत बाजार पत्रिका तो ये शिशिर कुमार घोष की है और एटर्नल इंडिया तो ये इंदिरा गांधी की है। ओके, फर्स्ट हमारी फीमेल प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी की है इटर्नल इंडिया, अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष, हितवाद गोपाल कृष्ण गोखले। तो आपको देखिए ये video at least two to three times देखनी होगी, तभी आपको ये सारी चीज़ें याद होंगी, या रिवाइज कर रहे हैं तो अच्छी बात है अगर याद है already. Who is the author of Gitanjali? तो ये है रविंद्रनाथ टैगोर। और ये देखिए अनदर बुक है इनकी गोरा, ठीक है, Gora, the home coming, the crescent moon. तो ध्यान रखना है आपको ये बुक्स और ये गीतांजलि भी, इसके लिए इनको साहित्य का अवार्ड भी मिला था। Okay, who is the author of Life Divine? तो लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है अरविंद घोष। और अगर बात करें अनदर बुक्स तो ये कर्मयोगी ध्यान रखना है। और युगांतर एक बंगाली वीकली न्यूज़पेपर था ये युगांतर, ये भी इन्हीं का था, अरविंद घोष का। और life divine most important question है, ध्यान रखना है, अरविंद घोष की बुक थी।
गीता रहस्य किसने लिखा है? गीता रहस्य पुस्तक के लेखक हैं बाल गंगाधर तिलक। और देखिए अनदर बुक है जैसे आर्कटिक होम ऑफ वेदास, तो ये भी बाल गंगाधर तिलक की बुक है। और इन्होंने टू मैगजीन्स चलाई थी। देखिए मराठी लैंग्वेज वाली थी केसरी, और मराठा जो थी सेकंड नंबर पे मैगजीन, तो ये इंग्लिश लैंग्वेज में थी। ओके, और इन्होंने एटीन पेसेंट के साथ में मिलकर क्या चलाया था? होम रूल आंदोलन। Who is the author of Unhappy India? तो ये हैं लाला लाजपत, लाला लाजपत राय इसके लेखक, और इनकी ही साइमन कमीशन के विरोध में इनकी हत्या कर दी गई थी। देखिए जो यंग इंडिया है ये वीकली न्यूज़पेपर है, इसको फाउंड किया गया था बाय लाला लाजपत राय, बट इसको पब्लिश किया गया था बाय गांधी जी। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। फाउंडर थे यंग इंडिया के लाला लाजपत राय, बट पब्लिश किया गया था इसको गांधी जी के द्वारा। और अनहैप्पी इंडिया के जो राइटर हैं, ऑथर हैं, Lala Lajpat Rai. Who is the author of Indica? तो ये Megasthenes will be your correct answer. Seleucus Nicator का ये अम्बेसडर था, राजदूत के तौर पे इनको भेजा गया था। अब देखिए यहाँ पे कुछ हम लोग इसको रिवाइज करेंगे। मुद्रा राक्षस विशाख दत्त, पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी, मालविकाग्निमित्रम, अभिज्ञान शाकुंतलम और कुमार संभवम, ये तीनों ही कालिदास की है और सभी संस्कृत में लिखे हुए हैं। बुद्ध चरितम अश्वघोषा, ठीक है, कथा सरित सागर ये सोमदेव ने लिखा हुआ है। राजतरंगिणी कल्याण ने लिखा हुआ है, कश्मीर का इसमें किंग्स का हिस्ट्री है इसमें। अष्टाध्यायी इंपॉर्टेंट है, ये पाणिनि ने लिखा हुआ है अष्टाध्यायी। महाभाष्य लिखा है ये पतंजलि ने, ओके, योग के गुरु भी कहे जाते हैं। चरक संहिता ये लिखा है चरक ने, ओके, और ये कनिष्क के जो चिकित्सक कहे जाते थे डॉक्टर, कनिष्क के राज दरबार में, जिसकी अध्यक्षता में चौथी बौद्ध संगीति भी हुई थी, बुद्धिस्ट काउंसिल फोर्थ नंबर की कनिष्क के टाइम पीरियड में हुई थी। तो चरक उनके क्वार्टियर थे, दरबार में रहते थे। सुश्रुत, तो ये सुश्रुत, सुश्रुत संहिता ये सुश्रुता ने लिखी है। नेक्स्ट देखिए, अगर अर्थशास्त्र की बात करें तो ये कौटिल्य ने लिखी हुई है या विष्णुगुप्त या चाणक्य कह सकते हैं। पंचतंत्र विष्णु शर्मा ने लिखी हुई है। गीत गोविंद जयदेव, आर्यभट्ट, ये आर्यभट्टी सूर्य सिद्धांत, ये आर्यभट्टियम और सूर्य सिद्धांत दोनों ही आर्यभट्ट ने लिखी हुई है। मृच्छकटिकम ये शूद्रक, ओके, इसके राइटर हैं मृच्छकटिकम के शूद्रक। दाय भाग ये जीमूत वाहन ने लिखी हुई है और एक थी मिताक्षरा, वो विज्ञानेश्वर ने लिखी हुई थी। प्रेम वाटिका रसखान ने लिखी हुई है। रामायणा ये वाल्मीकि ने लिखी हुई है। भागवत गीता एंड महाभारता तो ये वेद व्यास ने लिखी हुई है। मिलिंद पन्हो तो ये नागानंद और जो राजा हैं मिनेंडर यूनानी रूलर थे, उनके बीच का एक डायलॉग था, तो वो मिलिंद पन्हो उसको कहते हैं, मेनांडर ने लिखा हुआ है ये, इंडो ग्रीक रूलर थे ये। हर्षचरित, तो उनके जो दरबानी कवि थे बाणभट्ट, हर्षचरित और कादम्बरी ये दोनों ही लिखा हुआ है बाय बाणभट्ट। हर्षवर्धन के थे दरबारी कवि बाणभट्ट, ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट देखिए नाट्यशास्त्र, ये भरत मुनि ने लिखा हुआ है। बृहत कथा, तो ये गुणाढ्य का है, गुणाढ्य, ओके। हर्षचरित और कादम्बरी ये ऑलरेडी डिस्कस हुआ है, बाणभट्ट का है। अमुक्त माल्यदा ये कृष्णदेव राय का है और जाम्बवती कल्याणम भी कृष्णदेव राय ने लिखा हुआ है। तुजुक जहांगीरी, तो ये जहांगीर ने लिखा हुआ है। तुजुक बाबरी, तो ये बाबर ने लिखा हुआ है, तुर्की लैंग्वेज में था और फारसी में जो इसको ट्रांसलेट किया गया था अकबर के टाइम ड्यूरेशन में, ओके। नेक्स्ट देखिए शाहनामा, तो ये फिरदौसी ने लिखा हुआ है, ठीक है। Shahnama was written by Firdausi. Humayunnama तो उनकी सिस्टर गुलबदन बेगम ने लिखा हुआ है, ओके। नेक्स्ट देखिए some of the books written by Harshavardhana, तो ये हैं रत्नावली, प्रियदर्शिका और नागानंद, ओके, ध्यान रखना है आपको। Some of the books written by Varaha Mihir, okay, तो वराह मिहिर के द्वारा लिखी गई लिखी गई है बृहत संहिता, बृहत संहिता वराह मिहिर ने लिखा हुआ है। पंच सिद्धांतिका, बृहत जातका, ओके, बृहत संहिता मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये वाला ध्यान रखना है Varaha Mihir. Some of the books written by Kalidas most important, और ये सभी संस्कृत में लिखे हुए हैं। अभिज्ञान शाकुंतलम, कुमार संभवम, मेघदूत, मालविकाग्निमित्रम, रघुवंशम और शकुंतला, ओके। नेक्स्ट देखिए बात करते हैं वासव दत्ता ने लिखा हुआ है सुबंधु, वासव दत्ता लिखा हुआ है बुक, तो ये सुबंधु ने लिखा हुआ है। पृथ्वीराज रासो चंदबरदाई के द्वारा लिखा हुआ है। किरातार्जुनीयम, तो ये भारवी, ये कवि भारवी ने लिखा हुआ है। कथा सरित सागर ये सोमदेव इंपॉर्टेंट है। इंडिका मेगस्थनीज ने लिखा हुआ है। ऐहोल प्रशस्ति जो ऐहोल अभिलेख वाला था ये रवि कीर्ति, ध्यान रखना है। लीलावती ये मैथ के ऊपर है बुक, तो ये भास्करा सेकंड ने लिखा हुआ है, ओके, भास्कर सेकंड ने लीलावती। और देखिए बादशाह नामा या पातशाह नामा ये अब्दुल हामिद लाहौरी ने लिखा हुआ है। सूरसागर लाइफ ऑफ कृष्णा, सूरसागर, सूरसारावली, साहित्य लहरी, ये सभी सूरदास ने लिखा हुआ है, ओके। और ये अंधे थे आई थिंक जन्म से ही कहा जाता है ऐसा। अब ये दो स्लाइड और है। जियाउद्दीन बर्नी ने लिखा हुआ है तारीख फिरोज शाही, फतवा ए जहांगीरी, ओके, फतवा ए जहांदारी और तारीख फिरोज शाही ये जहाँ जियाउद्दीन बर्नी ने लिखा हुआ है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ओके। ये तीनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा नाम अजीब सा लग रहा होगा बट आपको कैसे भी करके याद कर लेना है समहाउ।
अब देखिए जो मलिक मोहम्मद जायसी हैं, इन्होंने लिखा है अखरावट, आखिरी कलाम, पद्मावत। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। मूवी भी आई थी ना पद्मावत, रणवीर सिंह दीपिका पादुकोण की, और मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखा हुआ है पद्मावत, आखिरी कलाम, अखरावट, तीनों ही बुक्स ध्यान रखने हैं। मलूक दास ने लिखा हुआ है चित्रावली, जगनीक कवि का है तो ये आल्हा खंड, ओके, आल्हा खंड। नरपति नाल ये बिसल देव रासो ने लिखा हुआ है, जैसे पृथ्वीराज रासो, चंदबरदाई, तो ये भी ध्यान रखना, नरपति नाल, बिसल देव रासो। मोस्ट इंपॉर्टेंट देखिए इसमें से है जगनीक, नरपति नाल, मलूक दास और मलिक मोहम्मद जायसी। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको ऊपर के फोर ध्यान रखनी है। नेक्स्ट अगर बात करें, फिरोज शाह तुगलक ने लिखा है फुतुह ए फिरोज शाही, इस्लामी ने लिखा है फुतुह उस अस सलातीन, याहिया बिन सरहिंदी ने लिखा है तारीख मुबारक शाही। ओके, कहीं आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, अदरवाइज़ नहीं याद होंगे, क्योंकि इसको थोड़ा सा लिख के याद करना ही पड़ेगा। इकोनॉमिक कंक्वेस्ट ऑफ इंडिया, तो ये पट्टाभी सीतारमैया ने इसको लिखा हुआ है, ध्यान रखना है। और the Indian war of independence of 1857, तो ये वी डी सावरकर ने लिखा हुआ है। द प्रेसिडेंशियल ईयर्स, तो ये प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं फॉर्मर प्रणब मुखर्जी जी। ओके, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है और इसको पीडीएफ के थ्रू भी जरूर रिवाइज कीजिएगा। Now this question is for you, who is the author of Satyarth Prakash? और आपको कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देना है। टिल देन टेक केयर, खूब सारा अपना ख्याल रखिए।